नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने GARIB RAJA 1.0 YouTube channel पर। दोस्तों, मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं कि आप अपने फ़ोन से किस प्रकार अपना Rajasthan Scholarship का फॉर्म का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि फॉर्म कहां तक अप्लाई हो गया, वो अभी अप्रूव हुआ या नहीं हुआ, या पेंडिंग पड़ा है, या उसकी आपकी रिटर्न फीस कब तक वापस आएगी जो भी scholarship में मिलने वाली है। दोस्तों, आपको ये चीज़ सारी स्टेटस पर चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको अपने गूगल पर आके सर्च करना है S S O. S S O search करने के बाद में आपको सबसे पहले राजस्थान सरकार का सिंगल साइन ऑन दिखाई दे जाएगा। आपको इस पर आके इंटर करना। इंटर करने के बाद में आपको ये यहाँ से ओपन हो जाएगा। यहाँ से ओपन होने के बाद में इसमें दो ऑप्शन आते हैं, एक तो आता है आपका रजिस्ट्रेशन का और एक आता है आपका लॉगिन का। तो दोस्तों, जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है वो अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। नीचे मैंने वीडियो की लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से देखता है किस प्रकार इसमें रजिस्ट्रेशन किया जाता है। और दोस्तों, जिन भाइयों ने लॉगिन किया हुआ है वो यहाँ से आप जाके इसको लॉगिन कर सकते हैं। जैसे ही आप इसे लॉगिन कर सकते हैं तो आपको इस प्रकार आपकी यहाँ से S S I D open हो जाएगी। ओपन हो जा-, हो जाने के बाद में आप इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा scholarship, scholarship का फॉर्म, जो एक एस जे सी है, scholarship एस जे सी, एक इसमें scholarship C E T A D monetary है। दोस्तों, C E T A D monetary अल्पसंख्यक के लिए आता है, जो भी मुस्लिम होते हैं या अन्य किसी सिख धर्म के होते हैं। आप अगर हिंदू धर्म से हैं तो आप अपना scholarship एस जे सी में ही जाके ओपन करना है। दोस्तों, मैं यहाँ से इसको ओपन करता हूँ तो यहाँ से अपना पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों, अब यहाँ से आपका ये फॉर्म ओपन हो चुका है। अब इसमें आपको दिख रहा होगा अपना स्टूडेंट्स scholarship का ऑप्शन आ रहा है। इसमें एक साइड में आपको दिख रहा है नीचे, आपको इसमें क्या करना है, इस पर जाना है। इससे पहले आपको यहाँ पर स्टूडेंट प्रोफाइल अपडेट ऑप्शन दिया गया है, आपने कब अपडेट किया है, और आपका back to S S O sign out का भी ऑप्शन है। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, सिंपली स्टूडेंट scholarship ऑप्शन पर आना है। आने के बाद यहाँ आप एंटर करते हैं तो आपको चार ऑप्शन दिखाई देते हैं, डैशबोर्ड का, प्रोफाइल अपडेट का, न्यू एप्लीकेशन और या एफ ए क्यू। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ नहीं करना, आपको यहाँ से नीचे आना है। जैसे ही आप इसे नीचे फॉर्म को करते हैं तो आपको यहाँ पर एक आइकन दिखाई दे रहा होगा, आँख का बना हुआ, आपको इस पर आके एंटर करना है। जैसे ही आप इसे एंटर करते हैं तो आपको यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म जो भी आपने अप्लाई किया हुआ है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका फॉर्म कब सबमिट किया था और आपने कौन सी डेट को किया था, अप्रूव या नहीं हुआ, आपकी वर्तमान तिथि पर आप जाओगे यहाँ पर तो आपको यहाँ दिख जाएगा जैसे कि यह फॉर्म अप्रूव हो चुका है डीएलओ ऑफिस से। तो दोस्तों आपको इसमें नीचे आके देखते हैं तो छात्रवृत्ति डेट वगैरह दी हुई है, योजना की जानकारी है, स्कीम का भी नाम दिया गया है कि किस स्कीम योजना के तहत आपको स्कॉलरशिप वापस दी जाएगी। यहाँ पर आपका कॉलेज का नाम और सारी जानकारी आ जाती है। दोस्तों अब इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपका अप्रूव है तो कोई परेशान नहीं है, अगर पेंडिंग है तो उसे अप्रूव करवा लेना है दोबारा से फॉर्म को। अगर नीचे आके देखते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिया गया है आपकी शैक्षणिक शुल्क फीस कितनी दी हुई है, सोलह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये, जो आपकी वापस स्कॉलरशिप में मिलने वाली है। दोस्तों आप अगर और नीचे आते तो आपका मेन दिया गया है इसमें ऑडिटेड ट्रेल, ऑडिट ट्रेल पर आते हैं तो आपको देखेगा दोस्तों यहाँ पर कि सबसे नीचे आपका पेंडिंग कॉलेज की तरफ से आपका फॉर्म कब अप्रूव किया गया है जिसकी डेट दी गई। इसके बाद में आपका फॉर्म आगे पहुंचता है pending for verify DL office, DL office जाता है तो वो वहाँ से पेंडिंग हो जाता है, तो दोबारा से भी ये डीएल ऑफिस जाता है तो वहाँ से पेंडिंग होता है और बाद में लास्ट में ये फॉर्म यहाँ से अप्रूव हो जाता है डीएल ऑफिस से। दोस्तों यहाँ पर फॉर्म अप्रूव होने के बाद में आपको इसमें कुछ भी नहीं करना पड़ता है, आपके इसमें अकाउंट में अपने आप ऑटोमेटिक कभी भी किसी भी टाइम पर स्कॉलरशिप आ जाएगी। जैसे ही आपकी स्कॉलरशिप आएगी आपको कुछ नहीं करना, इसके लिए आपका यहाँ पर वेरीफाई आ जाएगा और आपका यहाँ फॉर्म कंप्लीट दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ से आप अगर आपका फॉर्म अप्रूव हो चुका है तो आपको अब इसमें कुछ नहीं करना। अगर आपका फॉर्म पहले से पेंडिंग पड़ा हुआ है तो आप इसमें जो भी कमी है आप उसको प्रोफाइल अपडेट पर जाके अपना फॉर्म दोबारा से अप्लाई करवा के और इसको कमी को करवा सकते हैं पूरी, और अप्रूव हो जाने के बाद अपनी स्कॉलरशिप वापस ले सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।